नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का एक बार फिर हमारे चैनल में। दोस्तों, मुर्दे को भी जीवित कर देता है यह पौधा। जी हाँ दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम आपको ऐसे पौधों के बारे में बताने वाले हैं जो यकीनन अगर बिल्कुल कमज़ोर यानी अगर मुर्दे व्यक्ति को भी खिला दिए जाएं तो यकीनन उसके जिस्म में जान आ जाएगी। दोस्तों, ये पौधे इतने चमत्कारिक हैं कि इनके खाने मात्र से ही आपके अंदर वो ताकत और शक्ति पैदा होगी कि आप अगर बिल्कुल अगर चारपाई पर भी पड़े हैं तब भी आप उठने लगेंगे और चलने फिरने लगेंगे। आज के इस वीडियो में हम आपको ऐसे ही चमत्कारिक पौधों के बारे में विस्तार से बताने वाले हैं। तो प्रिय मित्रों, बने रहिए वीडियो के अंत तक, क्योंकि आज का वीडियो बहुत ही नॉलेजेबल होने वाला है। जानकारी पसंद आए तो इस वीडियो को लाइक करें और चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस करें। चलिए अब शुरू करते हैं आज का वीडियो। दोस्तों, सबसे पहला पौधा है सोमबल्ली। प्राचीन ग्रंथों एवं वेदों में सोमबल्ली के महत्व एवं उपयोगिता का व्यापक उल्लेख मिलता है। अनादिकाल से देवी देवताओं एवं मुनियों को चिराऊ बनाने और उन्हें बल प्रदान करने वाला पौधा है सोमबल्ली। बताया जाता है कि रीवा जिले के घने जंगलों में यह पौधा आज भी पाया जाता है और दोस्तों इसका बहुत ही उपयोग किया जाता है। दोस्तों, इसकी कई तरह की प्रजातियां हैं जो आदमी को बहुत ही बलवान बना देती हैं। दोस्तों, प्राचीन ग्रंथों एवं वेद पुराणों में सोमबल्ली पौधे के बारे में कहा गया है कि इस पौधे के सेवन से शरीर का कायाकल्प हो जाता है। देवी देवता व मुनि इस पौधे के रस का सेवन अपने को चिराऊ बनाने एवं बल, सामर्थ्य एवं समृद्धि प्राप्त करने के लिए किया करते थे। दोस्तों, ऋग्वेद में सोम रस के बारे में कई जगह वर्णन मिलता है। एक जगह पर सोम की इतनी उपलब्धता और प्रचलन दिखाया गया है कि इंसानों के साथ साथ गायों तक को भी सोम रस भरपेट खिलाएं और पिलाए जाने की बात कही गई है। दोस्तों, दूसरा पौधा है एफड्रा। कुछ वर्ष पहले ईरान में एफड्रा नामक पौधे की पहचान कुछ लोग सोम से करते थे। एफड्रा की छोटी छोटी टहनियाँ वर्तमान में दक्षिणी पूर्वी तुर्कमेनिस्तान में तोगोलोक 21 नामक मंदिर परिसर में पाई गईं।
दोस्तों, इन पौधों का व्यवहार और सोमपान में अनुष्ठान में होता है। यद्यपि इस निर्णायक साक्ष्य के लिए खोज जारी है। हालाँकि दोस्तों, इसका इस्तेमाल लोग यौन वर्धक दवाई के रूप में करते हैं। दोस्तों, अगला पौधा है हत्ता जोड़ी। माना जाता है कि हत्ता जोड़ी को अपने पास रखने से लोग आपको सम्मान देने लगते हैं। यह एक विशेष प्रकार का पौधा होता है जिसकी जड़ खोदने पर उसमें मानव भुजा जैसी दो शाखाएँ निकलती हैं। इसके सिर पर पंजे जैसा बना होता है या पूर्णतः मानव हाथ के समान होता है, इसलिए इसे हत्ता जोड़ी कहते हैं। दरअसल उंगलियों के रूप में उस पंजे की आकृति ठीक इस तरह की होती है जैसे कोई मुट्ठी बांधे हो। जड़ निकलकर उसके दोनों शाखाओं को मोड़कर परस्पर मिला देने से करवद्ध की स्थिति बनती है। इसके पौधे प्राय मध्य प्रदेश के जंगलों में पाए जाते हैं। प्रिय मित्रों, हत्ता जोड़ी बहुत ही शक्तिशाली एवं प्रभावकारी है। यह एक जंगली पौधे की जड़ होती है। माना जाता है मुकदमा, शत्रु संघर्ष, दरिद्रता आदि के निवारण में इसके जैसा चमत्कारी पौधा कोई दूसरा नहीं है। दोस्तों, माना तो ये भी जाता है कि इस पर माँ चामुंडा की असीम कृपा स्वयं ही होने लगती है, जो व्यक्ति हत्ता जोड़ी का जड़ अपने घर में ले आता है। दोस्तों, अगला पौधा है तेलिया कंद। इसकी जड़ों से तेल का रिसाव होता रहता है, इसलिए इसे तेलिया कंद कहते हैं। माना जाता है यह पौधा सोने के निर्माण में महत्वपूर्ण भूमिका निभाता है। कहते हैं यह किसी विशेष निर्माण विधि से पारे को सोने में बदल देता है, लेकिन इसमें कितनी सच्चाई है या कोई नहीं जानता। हालाँकि माना जाता है इसका मुख्य गुण सांप के जहर को काटने के लिए इस्तेमाल किया जाता है। दोस्तों, पहले प्रकार को पुरुष और दूसरे को स्त्रीण तेलिया कंद कहते हैं। इसमें सिर्फ पुरुष प्रकार के तेलिया कंद में ही गुण होते हैं। इसकी पहचान यह है कि इसके कंद की सुई चुभो देने भर से ही तत्काल व गलकर गिर जाता है। इसका कंद शलजम जैसा होता है। यह पौधा सर्पगंधा से मिलते जुलते पत्ते जैसा होता है। दोस्तों, अगला पौधा है श्वेत अपराजिता। श्वेत अपराजिता का पौधा मिलना कठिन है, हालाँकि नीले रंग का आसानी से मिल जाता है। श्वेत आंकड़ा और लक्ष्मणा का पौधा भी श्वेत अपराजिता के पौधे की तरह धन लक्ष्मी को आकर्षित करने में सक्षम है। इसके सफेद या नीले रंग के फूल होते हैं। अक्सर सुंदरता के लिए इस पौधे को बगीचे में लगाया जाता है। प्रिय मित्रों, इसमें बरसात के सीजन में फलियां और फूल लगते हैं।
दोस्तों, अगला पौधा है पलास। पलास के फूल को टेसू का फूल भी कहा जाता है। इसे ढाक भी कहा जाता है। या वसंत ऋतु में खिलता है। पलास तीन प्रकार का होता है। एक बार जिसमें सफ़ेद फूल उगते हैं, दूसरा बार जिसमें पीले फूल उगते हैं और तीसरा बार जिसमें लाल और नारंगी फूल लगते हैं। माना जाता है कि सफ़ेद पलास के फूल की एक गुटका बनती है, जिसे मुँह में रखने के बाद आदमी तब तक गायब रहता है जब तक गुटका पूर्णता गल नहीं जाए। दोस्तों, तीनों तरह के पलास के कई चमत्कारिक गुण हैं। माना जाता है सफ़ेद पलास के पत्तों से पुत्र की प्राप्ति की जा सकती है, जबकि इसके पौधे के घर में रहने से धन और समृद्धि बढ़ने लगती है। दोस्तों, सफ़ेद पलास के फूल चांदी की गणेश प्रतिमा व चांदी में मढ़े हुए एक अच्छी नारियल को अभिमंत्रित कर तिजोरी में रखें, इससे धन संपत्ति बढ़ती है। माना जाता है कि पलास के पीले फूल से सोना बनाया जा सकता है। प्राचीन साहित्य में इसका उल्लेख मिलता है। दोस्तों, अगला पौधा है बांदा। बांदा अथवा बनाल नाम की परोपजीवी वनस्पति प्रता सभी वृक्षों पर उग जाती है, जैसे आम, पीपल, महुआ, जामुन। दोस्तों, इसके पतले लाल गुच्छेदार फूल और मोटे कड़े पत्ते पीपल के पत्ते के बराबर होते हैं। हालाँकि बहुत से अलग अलग भी बांधा होते हैं, जैसे पीपल के पेड़ का किसी भी दूसरे पेड़ पर उगाता है तो उसे पीपल का बांधा कहते हैं। इसी तरह नीम, जामुन आदि के बांधा भी होते हैं। तंत्र शास्त्र के अनुसार प्रत्येक पेड़ पर उगा बांधा एक विशेष फल देता है। दोस्तों, बरगद का बांधा बाजू में बांधने में हर कार्य में सफलता मिलती है और कोई भी आपको हानि नहीं पहुँचा सकता। अनार का बांधा पूजा करने के बाद घर में रखने से किसी को बुरी नज़र नहीं लगती है और ना ही भूत प्रेत आदि नकारात्मक शक्तियों का घर में प्रवेश होता है। दोस्तों, अगला पौधा है कीड़ा घास। कीड़े घास जैसी दिखने के कारण उत्तराखंड के लोग इसे कीड़ा घास कहते हैं। तिब्बती भाषा में इसे यार साद गुम्बू कहा जाता है, जिसका अर्थ होता है ग्रीष्म ऋतु में घास और शीत ऋतु में जंतु। अनुसंधानकर्ता के अनुसार यरसी गव्वा हिमालयी क्षेत्र की विशेष प्रकार की है एवं यहाँ पाए जाने वाले एक कीड़े के जीवन चक्र के अद्भुत संयोग का परिणाम है। कहते हैं उत्तराखंड के पिथौरागढ़ एवं चमोली ज़िले के 3500 मीटर की ऊंचाई के एल्पलाइन बुग्यालों में यह घास पाई जाती है। तिब्बती साहित्य के अनुसार यहाँ के चरवाहों ने देखा कि जंगली में चरने वाले पशु एक विशेष प्रकार की घास जो कीड़े के समान दिखती है को खाकर हष्ट पुष्ट एवं बलवान हो जाते हैं। धीरे धीरे यह घास चमत्कारिक औषधि के रूप में अनेक बीमारियों के इलाज के लिए प्रयोग होने लगी।